हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Jordan's Academy पर और मैं हूं आप सबका अपना जॉर्डन सर और लेकर आ गया हूं आपके लिए सुपर 25 सीरीज का एक और नया लेक्चर जो कि लेक्चर नंबर होगा 14। और जैसा कि आप जानते हैं, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। और तोड़ना क्या है? तोड़ना आपको ऐसा दरवाजा है जिसके दूसरी तरफ नौकरी है और इस तरफ आप हैं। दोस्तों, नौकरी या फिर कोई भी जीवन में एक रेस्पेक्टेड पोस्ट या फिर अपने जीवन की इच्छाओं में बस केवल एक दरवाजा दूर होता है। यहां पर आप खड़े हैं और यहां पर आपके सपने खड़े हैं, बस बीच में एक दरवाजा है और आपको इतने मन से तैयारी करनी है कि आपने सीआईडी देखा होगा कि जिस तरह से दया दरवाजा तोड़ देता है, उसी तरह से आपको अपनी तैयारी के साथ इस दरवाजे को तोड़ देना है और उसके बाद आपका पूरा लाइफ, जो पूरी जिंदगी होगी वो सफलता की होगी और आपके मन की होगी। और दोस्तों, मैं एक बार फिर से कहना चाहूंगा कि हमेशा करियर वो चुनिएगा जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, वो करियर कभी ना चुने जिसमें आपके रिश्तेदारों को इंटरेस्ट हो। तो बिना देर करे दोस्तों, अपने वीडियो को, अपने लेक्चर नंबर 14 को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सामने लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख रहे होंगे इस स्क्रीन पर जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं ये कहीं ना कहीं आपको बॉटनी से रिलेटेड नजर आ रहे होंगे दोस्तों, वनस्पति विज्ञान से रिलेटेड होंगे। और ऐसे क्वेश्चन हैं जनरल जो कि पेपरों में बहुत बार पूछे गए हैं या फिर हो सकता है कि आगे ये पूछे जाएं। तो दोस्तों, धीरे धीरे चूंकि 25 की सीरीज होती है, इसके बाद भी और लेक्चर आएंगे, तो आप लोग हर 25 के लेक्चर को यह सोच के पढ़ा करो कि जो सर ने ये 25 कराई है मुझे करने हैं। और जितने भी वीडियोस हैं दोस्तों, उम्मीद है आपने इससे पहले के 13 वीडियोस देख लिए होंगे। अब उम्मीद करिए दोस्तों कि अब तक आपको कितने क्वेश्चन तैयार हो गए होंगे। और आपको मालूम होना चाहिए कि मैं आपको केवल वीडियो में लिखे क्वेश्चन नहीं समझाता हूं, इसके अलावा भी मैं आपको बहुत सारी चीजें सिखाता रहता हूं। तो दोस्तों, बिना देर करे अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा है गेहूं में जड़। तो याद रखना दोस्तों, पेपर में क्वेश्चन बनता है कि गेहूं में किस प्रकार की जड़ होती है। आपको बताना चाहेंगे कि जड़ें हमेशा तीन प्रकार की होती हैं। पहली होती है दोस्तों मूसला जड़ें, जिनको हम लोग कहते हैं टैप रूट। दूसरी होती हैं अपस्थानिक जड़ें, जिनको हम लोग कहते हैं एडवेंटिशियस रूट। और तीसरी होती हैं झकड़ा जड़ें, जिनको हम लोग कहते हैं फाइब्रस रूट। ठीक है, तो पेपर में क्वेश्चन बनता है कि गेहूं में कौन सी जड़ें होती हैं, तो याद रखना दोस्तों झकड़ा जड़ें होती हैं, याद रखना फाइब्रस रूट होती हैं। चलिए अब नंबर दो पे आते हैं। दूसरा लिखा है दोस्तों, जड़ें किससे विकसित होती हैं। तो आपको बताना चाहेंगे कि कोई भी बीज होता है, जो जो सीड होता है, बीज होता है, उसके दो पार्ट होते हैं दोस्तों, दो मेन भाग होते हैं बीज के। पहला वाला होता है मूलांकुर और दूसरा होता है प्रांकुर।
मूलांकुर को दोस्तों हम लोग कहते हैं रेडिकल और प्रांकुर को कहते हैं प्लूमूल। तो याद रखना कि अगर जड़ की बात होगी कि आखिर जड़ें किससे विकसित होती हैं, तो इसका उत्तर क्या माना जाएगा? मूलांकुर। लेकिन अगर क्वेश्चन बन जाए कि तने किससे विकसित होते हैं, तो दोस्तों इसका उत्तर याद रखना प्रांकुर। मतलब मूलांकुर को कहते हैं रेडिकल इंग्लिश में, और जो प्रांकुर होता है उसे कहते हैं प्लूमूल। मूलांकुर से बनती हैं जड़ें और प्रांकुर से बनते हैं तने। उम्मीद है दोस्तों ये दो बातें आपको बिल्कुल तैयार हो गई। तो दो टिक भी लग गए, अभी देखते ही देखते पूरे 25 टिक भी लग जाएंगे और आपको पूरे 25 क्वेश्चन हमारे साथ साथ याद भी हो जाएंगे। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुछ सीखते हैं और नया नया। क्या लिखा सामने? जड़ में पाए जाने वाले ऊतक। दोस्तों याद रखना, आप लोगों ने इनका नाम खूब सुना होगा कि जड़ों में कौन से ऊतक होते हैं, जाइलम ऊतक होते हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है मैंने अपने वीडियोस में इस जाइलम ऊतक के बारे में आपको बताया है। अगर आपको नहीं मालूम, आपने हमारा वीडियो नहीं देखा है, मैं फिर भी बताना चाहूंगा कि जाइलम जड़ों में पाए जाने वाले ऐसे ऊतक होते हैं दोस्तों जो कि जमीन से, मतलब धरती से जल और खनिज लवणों को अवशोषित करके पौधे के अलग-अलग भागों तक पहुंचाने का काम करते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर नहीं आई तो आप लोग वीडियो को फिर से 10 सेकंड बैक करके फिर से मेरी इस परिभाषा को सुन सकते हो। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे क्योंकि हम टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे। लिखा है जड़ों पर एक कोशिकीय रचना। देखिए दोस्तों, मान लीजिए ये जड़ें हैं, जमीन के नीचे जड़ें हैं और इनके ऊपर बहुत छोटी-छोटी सी एक रोम जैसे होते हैं, लेकिन होंगे एक कोशिकीय, एक ही कोशिका के बने होंगे। तो एक कोशिकीय संरचनाएं होती हैं छोटी-छोटी जड़ों के ऊपर, उन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? तो याद रखना उन्हें हम लोग कहते हैं मूल रोम। क्या कहते हैं दोस्तों? मूल रोम कहते हैं। यही मूल रोम जो है ये जमीन से जल और खनिज लवणों का अवशोषण करते हैं। किसके द्वारा? जाइलम ऊतकों के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो याद रखना कि जाइलम ऊतक किनमें होंगे? मूल रोम के अंदर। तो और क्या करेंगे? जल और खनिज लवणों को अवशोषित करते हैं। तो दोस्तों ये चार पॉइंट भी बिल्कुल क्लियर हो चुके होंगे, तो बिना देर करे आगे बढ़ो। अब लिखा दोस्तों जड़ों के प्रकार। क्या लिखा? जड़ों के प्रकार। मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि जड़ें हमेशा तीन प्रकार की होती हैं। पहली कौन सी होंगी दोस्तों? मूसला जड़ें। दूसरी कौन सी होंगी? अपस्थानिक जड़ें। और तीसरी कौन सी होती हैं? झकड़ा जड़ें। मूसला का मतलब हुआ टैप रूट, अपस्थानिक का मतलब हुआ एडवेंटिशियस रूट और झकड़ा का मतलब हुआ फाइब्रस रूट। याद रखना दोस्तों कि पेड़ पौधों को अगर हम श्रेणी में बांटना चाहें तो दो टाइप की श्रेणी में बांटते हैं। पहले होते हैं दोस्तों एक बीजपत्री और दूसरे होते हैं द्विबीजपत्री। तो ये क्या होते हैं ये मैं आपको फिर कभी समझाऊंगा क्योंकि फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। लेकिन अभी मेरी बात को सुनिए कि अगर पौधा द्विबीजपत्री है, द्विबीजपत्री देखो थोड़ा सा सुन ही लो, चलो देखो एक बीजपत्री का मतलब बीज के ऊपर एक आवरण होगा, एक बीजपत्र होगा। और द्विबीजपत्री का मतलब कि अगर एक से ज्यादा, मतलब दो या तीन कभी-कभी हो जाते हैं, वैसे होंगे मेनली दो ही होते हैं, दो आवरण भी होते हैं तो उनको क्या कहते हैं, द्विबीजपत्री, दो बीज पत्र होते हैं। पत्र मतलब बीज के ऊपर दो आवरण होंगे, ऐसे समझो। तो अब मेरी बात को ध्यान देना, अगर पौधा द्विबीजपत्री है, कौन सा द्विबीजपत्री है, तो उसमें हमेशा कौन सी जड़ें पाई जाएंगी दोस्तों, मूसला जड़ें पाई जाएंगी। अब अगली बात को सुनो, अगर पौधा एक बीजपत्री है, एक बीजपत्री है, तो उसमें कौन सी जड़ें होती हैं दोस्तों, अपस्थानिक जड़ें होती हैं। और हां, एक बरगद का पेड़ आपने सुना होगा, बेनियन ट्री होता है, तो उसमें भी कौन सी जड़ें होती हैं दोस्तों, अपस्थानिक जड़ें होती हैं। और तीसरा वाला क्या लिखा दोस्तों, जकड़ा जड़ें, तो ये वाली जड़ें भी दोस्तों एक बीजपत्री पौधों में पाई जाती हैं। और आपने उम्मीद है कि गेहूं की जड़ें देखी होंगी, वो हमेशा कैसी होती हैं, जकड़ा जड़ें होती हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये पांच पॉइंट बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे, आपको ये पॉइंट बिल्कुल याद हो गए होंगे। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब लिखा दोस्तों जकड़ा जड़ों का अन्य नाम, कि आखिर हम जकड़ा जड़ों या फिर फाइब्रस रूट्स को और क्या भी कहते हैं, तो याद रखना इनको हम लोग कहते हैं तंतुमय मूल। क्या कहते हैं, तंतुमय, क्योंकि इनके ऊपर छोटे-छोटे तंतु निकले होते हैं, फाइबर्स निकले हुए होते हैं, इसलिए इनको हम लोग क्या कहते हैं, तंतुमय मूल कहते हैं। उम्मीद है दोस्तों, और मूल का मतलब क्या होता है, जड़ें होता है, आपको मालूम होगा। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। लिखा है जड़ों के सिरों सिरे क्या कहलाते हैं। देखो भाई, अगर हम जड़ों के सिरों को बहुत ध्यान से देखें तो आपको कुछ इस तरह के नजर आएंगे, हल्के से फूले हुए, एक कैप टाइप के नजर आते हैं। तो याद रखना इनको हम लोग क्या बोलते हैं, मूल गोप बोलते हैं। जो जड़ें होती हैं उनका जो एंड होता है, जो सिरा होता है, उसको क्या कहते हैं दोस्तों, मूल गोप कहते हैं। इंग्लिश में क्या कहते हैं, रूट कैप कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है ये वाली बात भी क्लियर हो गई होगी। चलो यार आगे बढ़ते हैं। आप लोग अच्छे बच्चे हो, सब कुछ तैयार करते हो, क्योंकि मुझे मालूम है कि अगर वीडियो में आप यहां तक बने रहोगे, मतलब एक होता है ना कि कुछ जिनका मन नहीं लगता है पढ़ाई में, उनने थोड़ा बहुत वीडियो देखा कि अरे यार ये क्या झगड़ा अकड़ा यार, दिमाग खराब हो रहा है, हटाओ इसको, उनने बता दिया। तो देखो भाई एक बात तो ध्यान रखना, अगर कुछ करना है जीवन में तो प्रेशर तो लेना पड़ेगा। और एक बात और, अगर तुमने इसमें इंटरेस्ट पैदा कर लिया तो दोस्तों एक मिनट का भी प्रेशर नहीं लगेगा। फिर तुम ये कहोगे कि अब पता नहीं सुपर 25 का अगला वीडियो कब आए। बस ये है कि आपको एक इंटरेस्ट जगाने वाली बात है। और आजकल इंटरेस्ट किस चीज में जग रहा है दोस्तों, शायद मुझे बताने की जरूरत नहीं है। आजकल इंटरेस्ट जग रहा है कि जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार कहीं भूल नहीं जाना, इस चीज में इंटरेस्ट जग रहा है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर इन चीजों में इंटरेस्ट बढ़ने लगा दोस्तों, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, मैं उस बच्चे की बुराई भी नहीं कर रहा हूं जिसने ये गाना गाया था, मैं कुछ नहीं कह रहा, बस लेकिन इतना बताना चाहता हूं, अगर इन चीजों में आपका इंटरेस्ट ज्यादा हो गया तो पढ़ाई तो दूर हो जाएगी, ये बात बिल्कुल श्योर है। हां, कुछ सफल कर लो, कुछ पा लो, तो उसके बाद ये सब चीजें फिर अच्छी लगेंगी आपको, क्योंकि उस समय आप एक सफलता की सीढ़ी पे होंगे, तब आप एंटरटेनमेंट के लिए इन चीजों का पूरा यूज कर सकते हैं। लेकिन लेकिन जब तक आप एक स्टूडेंट लाइफ में हैं तब तक आपको सीरियस होकर, स्टूडेंट का मतलब क्या होता है, विद्यार्थी, तो विद्या का अर्जन करना है दोस्तों, याद रखिएगा, तब तक आपका कहीं भी दिमाग भटकना नहीं चाहिए। तो इसी बात के साथ आगे बढ़ेंगे। तो लिखा है दोस्तों, तनों का निर्माण होता है। मैंने अभी अभी आपसे कहा था कि बीज के दो भाग होते हैं, एक का नाम है मूलांकुर, एक का नाम है प्रांकुर। और मूलांकुर से किसका निर्माण होता था? जड़ों का। और प्रांकुर से किसका निर्माण होता है? तनों का। तो उम्मीद है दोस्तों ये वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया। क्या हुआ कि तनों का निर्माण होता है, किससे होता है? प्रांकुर से होता है, प्लूमूल से होता है। और मूलांकुर मतलब होता है रेडिकल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लिखा दोस्तों, तनों का कार्य। बहुत अच्छा पॉइंट आ गया, पेपर में कई बार पूछा गया। क्या लिखा? भोजन संचय। याद रखना दोस्तों कि किसी भी पौधे में भोजन बनाने का काम तो पत्तियां करती हैं, याद रखना, भोजन बनाने का काम कौन करता है? पत्तियां करती हैं। लेकिन उस भोजन को सुरक्षित रखने का काम कौन करता है? कि जो भोजन सुरक्षित रहेगा, जरूरत पड़ने पे यूज होगा, सेव कहां पे रहेगा? तो याद रखना दोस्तों, हमेशा तनों में रहता है। ठीक है भाई, तो भोजन हमेशा तनों में सुरक्षित रहता है। तो उम्मीद है दोस्तों बात ये वाली भी क्लियर हो गई। चलो यार आगे बढ़ते हैं, मजा आ रहा है पढ़ाने में, उम्मीद है आपको भी अच्छा लग रहा होगा। तो आगे बढ़ रहे हैं, तनों के रूपांतरण। अब याद रखना कि तनों के भी अलग-अलग रूप होते हैं, मतलब तने देखने में तीन टाइप के होते हैं। रूप है ना, तो देखने में कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के। और नीचे लिखे भी हुए दोस्तों, भूमिगत तने, दूसरे लिखे हैं अर्धवायवीय तने, और तीसरे लिखे दोस्तों वायवीय तने। अब समझो इसका क्या मतलब है दोस्तों, तो ध्यान दीजिए, भूमिगत तने। अब भूमिगत का मतलब हुआ कि ऐसे तने जो भूमि के नीचे पाए जाते हैं। अब देखो इमेजिन करो, मान लो ये भूमि है दोस्तों, ठीक है, तो ऐसे तने जो भूमि के नीचे पाए जाते हैं, क्लियर हो गया, ऐसे तने जो भूमि के नीचे पाए जाते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? भूमिगत तने। अब दूसरे नंबर पे क्या लिखा दोस्तों, देखो इस पे टिक लगा लो, ये वाला हो गया, टिक लग गया। अब क्या आ गया दोस्तों कि अर्धवायवीय तने। अर्धवायवीय का मतलब देखो, वायवीय मतलब होता है वायु, अर्ध मतलब होता है आधे। तो ऐसे समझ लो इस तरह के, देखो इस तरह से होता है, मान लो ये जमीन है, तो ऐसे तने जो आधे तो मतलब जमीन पर रखे हुए हैं, भूमि पे भी हैं, और आधे हवा में हैं दोस्तों, देखो इस तरह से लेटे हुए होंगे, तो उन तनों को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? अर्धवायवीय। ना तो पूरी तरह से ऊपर ही है वायु में और ना ही पूरी तरीके से जमीन के नीचे हैं, आधे हैं बेटा, आधे वायु में आधे जमीन पे हैं, तो इनको हम लोग क्या कहते हैं? अर्धवायवीय तने। इस पे भी टिक लगा लो दोस्तों।
उसके बाद क्या लिखा भाई? वायवीय तने। तो वायवीय तने मतलब ऐसे तने जो पूरी तरह से समझ गए होंगे, नॉर्मल तने आपको दिखते हैं जो पूरी तरह वायु में होते हैं, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? वायवीय तने कहते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये तीनों टाइप के तने आपको क्लियर हो गए होंगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है, अब देखिए मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लिए हैं आपके लिए, और एग्जाम्पल ऐसे लिए हैं जो कि पेपरों में बहुत बार पूछे जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल क्या लिखा दोस्तों, आलू, अदरक, हल्दी, अरबी है और प्याज, ऐसे ही लहसुन भी हो सकता है। तो आखिर ये सब कैसे तने हैं? तो मेरे ख्याल से आलू को देखते ही आप लोग समझ गए होंगे कि 100% आलू कहां होता है भाई, आलू ऊपर तो नहीं होता ना। देखो एक बात ध्यान रखना, आलू जड़ नहीं है। आलू क्या है दोस्तों? आलू है तना, लेकिन कैसा तना है? जो जमीन के नीचे पाया जाता है। और मैंने अभी बताया कि ऐसे तने जो जमीन के नीचे पाए जाते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं? भूमिगत तने कहते हैं। इसका मतलब कि ये जितने भी मैंने यहां लिख रखे हैं ये वाले, कौन से वाले? आलू, अदरक, हल्दी, अरबी और प्याज, तो ये सब कौन से वाले तनों के उदाहरण हो जाएंगे दोस्तों? भूमिगत तनों के उदाहरण हो जाएंगे। एक बात क्लियर हो गई ना? चलो आगे बढ़ते हैं। अब लिखा दोस्तों दूब घास, खट्टी बूटी, फ्रेगेरिया, पेपरमिंट, ये एग्जाम्पल। अब फिर छोड़ो, जैसे जिस तरह से आप लोग आलू को देखते ही समझ गए थे कि ये भूमिगत तना है, जमीन के नीचे पाया जाने वाला तना है, वैसे ही दूब घास को देख के आप समझ गए होंगे कि ये तना कैसे होता है। दूब घास हमेशा कैसे जमीन की तरफ इस तरह से वृद्धि करती है ना, जमीन के ऊपर, ना तो पूरी तरह से हवा में होती है और ना पूरी तरह से जमीन के नीचे होती है। तो समझ गए ना हम किसकी बात कर रहे हैं, अर्ध वायवीय की। तो फिर से समझो क्या क्या लिखा, दूब घास। अब ये एग्जाम्पल याद कर लो, क्या पता कौन सा एग्जाम्पल पेपर में आ जाए, है ना। तो दूब घास, खट्टी बूटी, फ्रेगेरिया, पेपरमिंट, तो ये सब कौन से हो गए दोस्तों? ये सभी हो गए अर्ध वायवीय। कौन से हो गए? अर्ध वायवीय तने, जो आधे हवा में है आधे जमीन पे हैं। अब आ गए तीसरे नंबर पे। तो ये दोस्तों आपको मुझे मेरे ख्याल से बताने की जरूरत भी नहीं है कि ये एग्जाम्पल किसका हो जाएगा दोस्तों, वायवीय तने का हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? वायवीय, मतलब जो पूरी तरह से हवा में होते हैं। अब एग्जाम्पल बहुत नॉर्मल है, क्या लिखा? अंगूर, कद्दू, नागफनी, यूफोरबिया, करौंदा। अब हो सकता है कुछ नाम आपने सुने भी ना हो, लेकिन फिर भी आप याद कर लो उनको दोस्तों। अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो भैया सबके पास गूगल बाबा जरूर होंगे, ठीक है। तो उन बाबा जी से कहना कि बाबा जी हमें बताओ यूफोरबिया क्या होता है, ये हमने कभी सुना ही नहीं है। या फिर आपके बाबा जी, मेरे ख्याल से बाकी तो सबके सब आपने सुन रखे हैं, ऐसे ही आप पूछ सकते हैं कि फ्रेगेरिया क्या होता है। तो ऐसे जो आपने कभी नहीं सुने, जो नए हैं, आपने नहीं देखे हैं, वो आप उन बाबा जी से, गूगल बाबा जी से पूछ सकते हो, ठीक है। तो चलो दोस्तों, तो ये वाले जितने भी लिखे हुए हैं ये कौन से वाले हो जाएंगे? वायवीय तने हो जाएंगे। तो चलो यार अब आगे बढ़ रहे। अब क्या लिखा भाई? तो पत्ती में कौन सा वर्णक है? अब वर्णक का क्या मतलब है दोस्तों? तो वर्ण का मतलब होता है, जो वर्ण होता है तो वर्ण का मतलब होता है दोस्तों रंग। इसका मतलब कि पत्तियों को कौन रंग प्रदान करता है। वर्णक का मतलब होता है दोस्तों, इंग्लिश में कहते हैं पिगमेंट। तो पत्तियों को कौन, ऐसा कौन है जो रंग प्रदान करता है? तो याद रखना दोस्तों, आपको मालूम ही होगा क्लोरोफिल। हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं दोस्तों पर्णहरिम। क्या कहते हैं? पर्णहरिम। एक क्वेश्चन दोस्तों मन में बनता है कुछ बच्चों के कि ये बताइए कि क्लोरोफिल और क्लोरोप्लास्ट में क्या अंतर है। बात समझो। और उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? उसको बोलते हैं हरित लवक। फिर समझो, तो क्लोरोफिल ये लिखा है, और इसी तरीके से एक होता है दोस्तों लोगों को, और ये लगता है एक जैसे ही हैं, ये हैं एक जैसे, बिल्कुल सही बात है, लेकिन सुनो इसको क्या बोलेंगे? क्लोरोप्लास्ट। क्या बोलते हैं? क्लोरोप्लास्ट। तो क्लोरोफिल की हिंदी क्या होती है? पर्णहरिम। क्या होती है? पर्णहरिम। और क्लोरोप्लास्ट की हिंदी क्या होती है दोस्तों? हरित लवक। फिर समझो, हरित लवक। तो ऐसा लगता है कि ये दोनों चीजें एक ही जैसी हैं, लेकिन मैं आपको एक बहुत छोटा सा अंतर है जो समझा दूं कि क्लोरोप्लास्ट एक अंग का नाम है जो कि किसके अंदर पाया जा रहा है? पत्ती के अंदर पाया जा रहा है। ऐसे समझो ये एक अंग है और इस अंग के अंदर जो चीज है उसको क्या कहते हैं? क्लोरोफिल कहते हैं। ये बड़ा छोटा सा अंतर है दोस्तों, बात समझो। जैसे मान लो, मा, इस, ये समझो इस तरह से, ऐसे समझ लो, ठीक है। तो इसका मतलब इधर उधर वाली चीज है तो वो क्या है दोस्तों? क्लोरोप्लास्ट है, वो एक अंग है पत्ती का, और उसके अंदर जो वर्णक पाया जा रहा है जिसकी वजह से जो पत्ती है वो उसका रंग हरा है, तो उस वर्णक को हम लोग क्या बोलते हैं? क्लोरोफिल बोलते हैं, पर्ण हरिम बोलते हैं। हरिम मतलब हरा, ठीक है भाई। तो उम्मीद है ये छोटी सी बात आपको ये भी क्लियर हो गई होगी। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। अब क्या लिखा दोस्तों? शिरा विन्यास। अब समझो शिरा विन्यास का क्या मतलब है, तो याद रखना कि नॉर्मली जो पत्तियां होती हैं इनमें हमेशा दो तरह का शिरा विन्यास होता है। शिराएं क्या होती हैं, तो मेरी बात को सुनना। जैसे मान लो ये कोई पत्ती मैंने यहां पे बना रखी है, नॉर्मली आप लोगों ने पत्तियां छोटे पे खूब बनाई होंगी अच्छी तरीके से, इस तरह की मान लो पत्ती बनी हुई है। आप क्या करो, एक काम करना, किसी पत्ती को सूरज की रोशनी में करके देखना इस तरीके से, है ना, इस तरह से करके देखना, तो अगर आपको उसके अंदर पूरा जाल जैसा नजर आ जाए दोस्तों, तो याद रखना उसको हम लोग कहते हैं जालिकावत शिरा विन्यास। क्या कहते हैं? जालिकावत शिरा विन्यास। बात समझो, जालिकावत शिरा विन्यास। और अगर आपने मान लो कोई पत्ती देखी, ये पत्ती है भाई, तो इसमें क्या आपने देखा इस तरह की पूरी लाइनिंग जैसी बनी हुई है, पूरी पत्ती में कैसा है, पूरी पत्ती में दोस्तों इस तरह से लाइनिंग बनी हुई है, तो इसको बोलते हैं समानांतर शिरा विन्यास। क्या बोलते हैं?
समानांतर शिरा विन्यास। ठीक है, तो अब समझो बात को। तो जब आपने मान लो पत्ती ये वाली पकड़ी और आपने इस तरह से देखी तो आपको पूरे में से लाइनिंग सी नजर आ रही है, अगर बिल्कुल लाइनिंग है तो समझ लो कि वो वाली पत्ती में कौन सा शिरा विन्यास है, समानांतर है। और अगर आपने पत्ती को इस तरह से ऊपर करके देखा और आपको जाली जैसी नजर आ रही है तो समझ लो वो कौन सा होता है, जालिकावत शिरा विन्यास होता है। और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि अगर पौधा एक बीजपत्री है, एक बीजपत्री है तो समझ लेंगे कि समानांतर शिरा विन्यास होगा, ये नॉर्मल पहचान है। और अगर द्विबीजपत्री पौधा है दोस्तों, द्विबीजपत्री है तो समझ लेना कि कौन सा वाला होगा, जालिकावत शिरा विन्यास होगा। ये वाली बात भी तैयार हो गई। क्या बोला मैंने, अगर पौधा एक बीजपत्री है तो समानांतर शिरा विन्यास होगा और अगर पौधा द्विबीजपत्री है तो जालिकावत शिरा विन्यास होता है। उम्मीद है ये वाली बात भी आपको क्लियर हो गई होगी। तो चलो यार आगे बढ़ते हैं, अगर क्लियर हो गई तो। अब क्या लिखा दोस्तों, पौधों का रसोई घर। अब रसोई घर का क्या मतलब है भाई? इसका मतलब कि जहां पे खाना बनता होगा। मैंने अभी अभी आपसे कहा कि भोजन सुरक्षित कहां पे रहेगा, तनों में, लेकिन भोजन बनेगा कहां पे? तो याद रखना दोस्तों, पत्तियों में बनता है। और आप सबको मालूम होगा कि पत्तियों के अंदर जो भोजन बनता है, ये वाला पॉइंट आपने अगले नंबर, इसको छोड़ दो, इसको सुन लो, अभी इसको फिर बता देंगे क्योंकि इससे रिलेटेड ये वाला पॉइंट है दोस्तों। क्यों? क्योंकि पत्तियों के ऊपर कुछ छिद्र होते हैं, जो पत्तियां होती हैं इनके ऊपर बहुत ही छोटे छोटे से बहुत अति सूक्ष्म छिद्र होते हैं, छेद होते हैं, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, स्टोमेटा कहते हैं, रंध्र कहते हैं। और ये रंध्र क्या करते हैं, ये सूरज के प्रकाश की मदद से, याद रखना CO2 और H2O मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और जल की मदद से भोजन बनाते हैं। फिर समझो, पत्ती है, पत्ती के ऊपर स्टोमेटा मतलब छोटे छोटे से छिद्र हैं, हिंदी में क्या कहते हैं, रंध्र कहते हैं। और ये रंध्र क्या कर रहे हैं या फिर पत्तियां क्या कर रही हैं, क्लोरोफिल तो है ही इन पत्तियों के पास में, याद रखना प्रकाश संश्लेषण जो प्रक्रिया है आपने छोटे पे खूब पढ़ी होगी, उसमें क्लोरोफिल का भी यूज होता है। ठीक है, यूज किस किस का होगा, क्लोरोफिल का भी होगा और सूरज के प्रकाश का भी होगा। और किसका यूज होता है नॉर्मल में, तो CO2 का भी यूज होता है और H two O, H two O मतलब जल का भी यूज होता है। आपको मालूम होगा, वैसे तो मुझे इतना बताना नहीं पड़ेगा, तो बहुत छोटे की बात है। तो इन सब का यूज करती हैं पत्तियां, तब बनता है भोजन। और किस प्रक्रिया के द्वारा बनता है आपको मालूम होगी, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बनता है। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए क्या कहते हैं कि पौधों का रसोई घर क्या कहलाती हैं दोस्तों, पत्तियां कहलाती हैं। चलो यार आगे बढ़ो, तो एक ही पॉइंट में दो पॉइंट क्लियर भी हो गए।
अगला क्या लिखा है, पत्ती के प्रकार। अब क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, पत्तियां कितने प्रकार की होती हैं? तो आपको बताना चाहेंगे कि नॉर्मल पत्तियां जो होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की होती हैं। पहली तो होती हैं सरल पत्तियां और दूसरी होती हैं दोस्तों संयुक्त पत्तियां। अब अगर मैं तुम्हें नॉर्मली किसी डायग्राम के माध्यम से समझाना चाहूं तो ऐसे समझाऊंगा कि जैसे मान लो तुमने पत्ती देखी होगी नॉर्मल, इस तरह की पत्ती सबने देखी होगी, मैंने अभी अभी बनाई थी। तो अगर इस तरीके की पत्ती है दोस्तों तो समझ लो वो कौन सी पत्ती है दोस्तों, सरल पत्ती है। लेकिन अगर पत्ती कुछ इस तरह की है, देखो जरा इस तरह से ये एक हिस्सा निकला, ये इस तरह से निकली, ये देखो ये वाली निकल रही दोस्तों, ये इस तरह से, मतलब वही एक बीच में शिरा है, इस तरीके की बड़ी वाली शिरा बीच में है, लेकिन इसके इधर भी छोटी छोटी पत्तियां हैं, इधर भी पूरे में छोटी छोटी पत्तियां हैं। तो दोस्तों अगर इस तरह की पत्ती मिलके पूरी बनी जाए, छुई मुई में होती हैं जो, तो अगर उस तरह की पत्तियां हैं तो समझ लेना ये कौन सी वाली पत्तियां हो जाएंगी दोस्तों, संयुक्त पत्तियां हो जाएंगी। कौन सी हो जाएंगी, संयुक्त हो जाएंगी। फिर समझो बात को, ऐसे समझो, ये है मुख्य शिरा, ये बीच वाली कैसी है, मुख्य शिरा। तो हमेशा जो सरल पत्तियां होती हैं उसमें केवल एक ही मुख्य शिरा होती है ऐसी, उसी के इधर एक ये बन जाएगी, ये पत्ती बन गई। लेकिन इसमें सोचो जरा, इसमें संयुक्त में क्या है कि इसमें ये एक शिरा है, फिर इनकी भी तो छोटी छोटी शिराएं होंगी दोस्तों, है कि नहीं, इन वाली की भी होंगी। तो इस तरह की जो पत्तियां होती हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, संयुक्त पत्तियां कहते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये वाली बात भी क्लियर हो गई होगी। तो बस मन लगाते रहोगे दोस्तों तो क्लियर तो होगा ही होगा भगवान के आशीर्वाद से। उम्मीद करता हूं कि इतनी मेहनत करूंगा आपके लिए कि जिससे आपको सफल बना सकूं दोस्तों। बस आपका काम है वीडियोस को लगातार वॉच करना, और अगर आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप बड़े आराम से वीडियो हमारे सभी देख सकते हैं, और बड़ी ईमानदारी के साथ दोस्तों, बिना किसी पक्षपात के, कोई गलत काम ना करते हुए पूरी मेहनत करता हूं आपके लिए, जिससे आप लोग सफल हो सकें। ठीक है भाई, तो चलो आगे बढ़ रहे। अब क्या लिखा भाई, अगला पॉइंट लिखा है दोस्तों, अंडाशय विकसित होता है। याद रखना भाई कि अंडाशय, देखो मैं आपको बताऊं, एक छोटी सी बात जरूर बढ़ेगी, हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो, लेकिन मैं उसकी परवाह नहीं करता हूं, मैं आपको ज्ञान देने में यकीन रखता हूं। याद रखना, पौधे जो होते हैं, जो आवृत बीजी पौधे होते हैं, ऐसे समझो जो नॉर्मल आवृत बीजी पड़े होंगे, उन पौधों में दोस्तों जब दोहरा निषेचन हो जाता है, आपने मेरे पिछले वीडियो देखे हैं तो आप ये समझ गए होंगे कि दोहरा निषेचन क्या होता है। तो जब दोस्तों आवृत बीजी पौधों में दोहरा निषेचन हो जाता, चलो बता ही दे रहे, देखो सुनो, जब दो नर युग्मक और एक मादा युग्मक, क्या समझे, जब दो नर युग्मक और एक मादा युग्मक मिलते हैं तो ऐसा निषेचन क्या कहलाता है दोस्तों, दोहरा निषेचन कहलाता है। क्या कहलाता है, दोहरा निषेचन। और नॉर्मल निषेचन क्या होता है कि जब एक नर युग्मक और एक मादा युग्मक मिलता है। तो दोस्त, दोस्तों इसको क्या बोलते हैं? निषेचन बोलते हैं। लेकिन जो आवृत बीजी पौधे होते हैं इनमें हमेशा दो नर युग्मक होते हैं और एक मादा युग्मक होती है। तो याद रखना कि इस तरह का जो निषेचन होता है इसको क्या कहते हैं? दोहरा। दोहरा क्यों कहते हैं? क्योंकि दो नर युग्मक होते हैं इसलिए। क्लियर हो गई ये वाली बात, ज्यादा डीप भी नहीं हुई और समझ में भी आ गई आपको बात, ठीक। तो याद रखना कि जब दोहरा निषेचन पूरा हो जाता है तो जो अंडाशय होता है, कभी मैं आपको पुष्प के भाग, भाग समझाऊंगा, तो पुष्प में एक भाग होता है दोस्तों, फीमेल भाग है अंडाशय। तो वो अंडाशय किसमें चेंज हो जाएगा? तो याद रखना अंडाशय चेंज हो जाता है दोस्तों फल में। और अंडाशय के अंदर एक पार्ट होता है जिसको हम लोग क्या नाम देते हैं? बीजांड कहते हैं। देखो अंडाशय को बोलते हैं ओवरी और बीजांड को बोलते हैं ओव्यूल। तो याद रखना कि जो बीजांड है वो किसमें विकसित हो जाता है? तो दोस्तों वो हो जाता है बीज में। ये वाली बात याद हो गई। तो अंडाशय किसमें होता है दोस्तों? अंडाशय होता है फल में और बीजांड किसमें होता है दोस्तों? बीज में। क्लियर हो गई यहां तक की बात है। चलो यार आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहां पे दो पॉइंट लिखे हुए हैं, बड़े मन से समझ लेना भाई, क्योंकि लास्ट पॉइंट है और हमेशा के लिए चीजें तैयार हो जाएंगी। देखो यहां पे मैंने, मैं आपको एग्जैक्टली बता रहा हूं, मैंने लिख रखे हैं यहां पे फल के प्रकार, ठीक है भाई, यहां मैंने लिख रखे हैं फल के प्रकार। तो याद रखना, <clears throat> अगर आपको ऐतराज ना हो तो मैं थोड़ा सा पानी पीना चाहता हूं दोस्तों, क्योंकि गला बैठ जाता है और भी दिन में भी पढ़ाना पड़ता है बच्चों को, को अपनी कोचिंग देते हैं तो वहां पे थोड़ा सा थक जाते हैं, इसलिए पानी पी लें अगर आपको बुरा ना लगे तो। आप चाहें तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए। तो चलो अब शुरू करते हैं। जो फल होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, फल दो प्रकार के। पहले होते हैं दोस्तों सत्य फल और दूसरे कौन से होते हैं? असत्य फल। अब समझो आखिर सत्य फल और असत्य फल का क्या मतलब है। अभी अभी मैंने आपसे कहा कि फल का निर्माण किससे हो रहा है दोस्तों? अंडाशय से। अब परिभाषा सुनो, ऐसे फल जिनका निर्माण केवल अंडाशय से होता है। क्या बोला? ऐसे फल जिनका निर्माण केवल अंडाशय से ही होता है, कोई और मदद नहीं करता है, तो उन फलों को क्या कहते हैं दोस्तों? सत्य फल कहते हैं। और ऐसे फल जिनमें अंडाशय तो होगा ही होगा, इसके संग में और भी चीजें मदद करती हैं, जैसे बाह्य दलपुंज होता है जिसको आप लोग कैलिक्स बोलते हो, दलपुंज होता है जिसको तुम कोरोला बोलते हो। तो इस तरह से और भी चीजें जब मदद कर देती हैं तब जो फल बनता है उनको क्या बोलते हैं दोस्तों? असत्य फल बोलते हैं। तो मेरे संग संग जरा परिभाषा बोल देना, सत्य फल कौन से होते हैं? ऐसे फल जिनमें केवल अंडाशय यूज होता है उन्हें क्या कहते हैं? सत्य फल। और ऐसे फल जिनमें अंडाशय के साथ-साथ और भी भाग काम करते हैं उन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? असत्य फल कहते हैं। तो याद रखना, यहां मैंने आपके लिए कुछ एग्जाम्पल ले लिए हैं, जैसे मटर हो गया, आम, टमाटर, ये कैसे हैं दोस्तों? ये सब है सत्य फल। और फिर क्या लिखा है? सेब, नाशपाती, तो ये दोनों कौन है दोस्तों? असत्य फल। ठीक है भाई, तो सत्य हुआ और असत्य दोनों हो गए, लेकिन हमारे जीवन में हमेशा क्या होना चाहिए? सत्य होना चाहिए। सत्य मैं इससे नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं ट्रुथ। हमेशा दोस्तों सच बोलना, कभी भी किसी भी बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान केवल और केवल सच्चाई होती है दोस्तों। एक झूठ को छुपाने के लिए दुनिया में कहा जाता है हजार झूठ, मैं कहता हूं दस हजार झूठ बोलने पड़ते हैं, लेकिन आप सबको बहुत हाथ जोड़ के एक विनम्र निवेदन मानो या कुछ मान लो, अगर गुरु मानते हो तो मेरा आशीर्वाद, मेरा एक ऑर्डर मानो, जो मान लो कि कभी जिंदगी में दोस्तों झूठ का सहारा मत लेना। अगर तुम्हारे जीवन सच्चाई की बुनियाद पर खड़ा होगा तो याद रखना कि इतना अच्छा जीवन फिर किसी और का नहीं हो सकता, क्योंकि आप फिर जो भी करेंगे वो सबके सामने खुलेआम कर सकते हैं। तो दोस्तों हमेशा सच बोलना, और किसी भी, मैं अंतिम बात कहूंगा, वीडियो को एंड करूंगा कि किसी भी बड़ी से बड़ी समस्या से सुलझने का जो एकमात्र रास्ता होता है वो होता है केवल और केवल सच्चाई। क्या होता है दोस्तों? सच्चाई। तो इसी के साथ इस सुपर 25 लेक्चर के लेक्चर नंबर 14 को एंड करते हैं और आपसे मिलेंगे हम अगले लेक्चर में। उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। इसी तरह के अच्छे-अच्छे लेक्चर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप नहीं भी करेंगे तब भी हम आपसे बुरा नहीं मानेंगे, तो हम आपको मिल जाएंगे कहीं पे स्क्रॉल करते हुए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा है। इसी के साथ वीडियो को लाइक कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।